So guys in this video मैं आपको बताऊंगा MIUI 10 device के लिए काफी एक cool trick जिसे यूज़ करके आप अपने कोई भी Xiaomi phone के lock screen पे live wallpaper को set कर सकते हो वो भी अपने phone को बिरा route किये like कुछ इस तरीके से आप अपने कोई भी Xiaomi phone पे lock screen के live wallpaper को set कर सकते हो जो आपको default setting में नहें मिलता और मैं इस वीडियो मैं आपको full detail के साथ clear करने वाला हूँ उसको कैसे set करना होता है और कैसे customize करना होता है तो जानने के लिए इस वीडियो को आखर तक जरूर देखना है तो without any more wasting time let's go start it सबसे पहले तो मैं हमेशा की तरह मैं description पर इसका downloading प्रोवाइड कर दूंगा इस application का तो यहाँ पर download करने में अगर आपको कोई भी description के link के through problem होता है तो simply अगर आप जा सकते हो play store पे एंदर आपको वापर search करना होगा वाल लूप search करने से आपको जो first number पर result मिलेगा simply आपको इसे download कर लेना है और इस 4.7 के rating के साथ आता है play store पे जो काफी अच्छा rating माना जाता है तो simply आपको इसे open करना होगा open करने के साथ आपको कुछ इस तरी के आपको interface शोख हो जाएगा आपको यहाँ पर काफी सारा categories के live wallpapers and rain tone के collection आपको इसमें देखने को मिल जाता है और यहाँ पर देख सकते हो आपको पहले जो features मिल जाते हो premium live wallpaper और दूस्टे जो मिल जाता है वे 4K live wallpaper तो मैं simply recommend करती हूँ आप premium live wallpaper को use कीजिए इसमें काफी सारा wallpapers की collection है जिसे आप use कर सकते हो सो गाइस premium पर जाने के बाद आपको यहाँ पर काफी सारा categories आपको यहाँ पर काफी सारा live wallpaper आपको preset मिल जाएगा या present मिल जाएगा simply मैं इसको choose कर लेता हूँ और choose करने के बाद आप यहाँ पर देख सकतो आपको यहाँ पर काफी सारा option देखने को मिल जाता है आपको simply से download करने के लिए आपर देख सकते हो काफी अच्छ और काफी minimal आपको live wallpaper पर मिल जाता है simply आपको HD download पर click करना होगा आंदन यहाँ पर lock screen पर set करना चाहते हूँ और lock screen और home screen दोनों पर set करना चाहते हूँ यहाँ पर से choose करके set कर देना है मैं simply lock screen live wallpaper पर tap करूँगा आंदन देख सकते हैं आटोमेटिक यह download start हो जाएगा so download complete हो जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ok का symbol देखने को मिल जाएगा so यहाँ पर ok का symbol जब दिखाएगा तो आप समझ जाना आप अपने lock screen पर live wallpaper पर set हो चुका है so guys मैं जाते हूँ यहाँ पर lock screen पर और यहाँ पर lock screen पर आपको यहाँ पर live wallpaper के साथ आपको यहाँ पर notification देखने को मल जाएगा to private multiple lock screen showing the recommendation and the disabled duplicate lock screen तो आपको इसको fix करने के लिए simply आपको ok बटन पर tap करना होगा यहाँ पर जो अपना password है simply आपको उसे इंडर आना होगा and then यहाँ पर जो आप अपने phone के device के लिए lock screen पर जो password set करके रखे थे वहाँ आपको उसे set कर देना है and then यहाँ आप next पर tap करने के बाद आपको यहाँ पर turn off lock पर click करने के बाद ok कर देना है इंदर अपना जो lock screen के live wall paper है ओ काफी बढ़िया तरीके से work करने लग जाएगा so यहाँ पर देख सकते हो काफी अची तरीके से work कर रहा है live wall paper आप यहाँ पर काफी अच्छा तरीके से आप अपने बिना root किये phone के आप live wall paper का मज़ा ले सकते हो lock screen पर जो मुझे काफी अच्छा फीचर से लगा और यह application मुझे काफी ज़्यादा favorite लगा अगर आप अपने device के customize कारना पसंद करते हो तो इस application को आपको ज़रू से पसंद आया होगा इस application कैसा लगा इस application के वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट के में प्लीज मुझे ज़रूर बताना अगर आपको इस application के वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक के बर मत जाना शेयर करना अपने MIUI वाले शाओमी वाले दोस्तों के साथ सो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आपका दिन शूब हो